Good morning and welcome back to channel student. तो आज हम लोग कर लेते हैं क्लास नाइन्थ हिंदी ए का मॉडल सेट थ्री। ये लास्ट सेट है आपका, set one two already complete हो चुका है। तो आप लोग बस जा कर के प्लेलिस्ट में चेक कर लीजिएगा। नाइन्थ क्लास का एक प्रॉपर प्लेलिस्ट है, उस प्लेलिस्ट में आपको सारा नाइन्थ का model paper solution मिल जाएगा। बस आप लोग एक काम और कीजिएगा कि वीडियो को लाइक कर दीजिए पहले, क्योंकि आप लोग वीडियो को लाइक करते नहीं हैं। तो फर्स्ट में है आपका आपका एक गद्यांश दिया हुआ है, तो गद्यांश को आप लोग पढ़ लीजिए। हम लोग क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन ही है, संघर्ष रूपी विजय रथ पर चढ़ने के लिए क्या आवश्यक है? तो संघर्ष रूपी विजय रथ पर चढ़ने के लिए दृढ़ संकल्प, उत्साह और साहस का ज़रूरत है। ठीक है, तो जैसे मैं वीडियो बना रहा हूँ यूट्यूब में, तो मैं तो पूरा दृढ़ संकल्प करके रखा हूँ कि आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेंट और मटेरियल दे सकूँ, ताकि आप लोग को पढ़ने में ये हेल्प मिल सके। ठीक है, उत्साह और साहस का कभी-कभी कमी हो जाता है, क्योंकि आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हैं और सब्सक्राइब भी नहीं करते हैं चैनल को। तो अगर लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा तो मेरा उत्साह भी बढ़ जाएगा और साहस भी बढ़ जाएगा, तो संघर्ष करने में मज़ा भी आएगा और उम्मीद करते हैं कि विजय भी ज़रूर मिलेगा। ठीक है, तो देखिए आप लोगों के लिए स्पेशली क्वेश्चन लगता है बनाया गया है। अब सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं कि समस्त ग्रंथों और अनुभवों का क्या निष्कर्ष है। तो देखिए समस्त ग्रंथों और अनुभवों का निष्कर्ष यह है कि संघर्ष से डरना अथवा उन उससे विमुख होना अहितकार है। ठीक है, अहितकर है। तो संघर्ष से हम लोग को डरना नहीं चाहिए, करते रहना चाहिए। मानवीय शब्द जो है इसमें प्रत्यय अलग करें तो मानवीय, देखिए प्रत्यय क्या होता है जो अंत में जुड़ता है, तो अंत में क्या आ रहा है, ये। ठीक है, तो ये हो जाएगा प्रत्यय। फिर विजय का विलोम शब्द, तो विजय का विलोम शब्द क्या होता है, पराजय होता है। अब फिर से एक पैसेज है, मतलब काव्यांश दिया हुआ है, पद्यांश बोलिए काव्यांश बोलिए, ठीक है, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा। अब हम लोग इससे क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन दिया गया, इतिहास किस बल का गवाह है? तो इतिहास किस बल नहीं, अब बात होगा, थोड़ा सा क्वेश्चन में मिसप्रिंट है। किस बात का गवाह है? तो इस बात का गवाह है कि हम सबसे पहले जागे हैं। ठीक है, उसके बाद कवि विश्व के लोगों से क्या आह्वान कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं? तो देखिए कवि विश्व के लोगों से भारत की विजय गा, गाया गाने की गाथा, ये था है गाथा, ठीक है, गाथा गाने के लिए कह रहे हैं, क्योंकि हमारा तेज हर जगह है, शत्रु हमेशा हमसे हारा है और जो हमारे शरण में आया है हमने उससे युद्ध नहीं किया है। ठीक है, उसके बाद थर्ड वही भारतीय का प्रत्यय अलग करना है, तो देखिए यहाँ भी ए है तो भारतीय में ए है। और यहाँ पे एक क्वेश्चन है, शत्रु का पर्यायवाची शब्द लिखें। तो शत्रु का पर्यायवाची शब्द आप लोगों को कमेंट करना है क्या होगा, यह आप लोग का एक होमवर्क है। और दूसरा मैं बता दूं जो मैं पहले नहीं बताया कि फर्स्ट में जो आपका पैसेज दिया हुआ है उसके बाद सेकंड में इसी के जगह पे अथवा में एक काव्यांश दिया हुआ है। ठीक है, तो अब मत समझिए कि दो दो पैसेज है। अब आ जाते हैं पाठ्य पुस्तक से खंड खा कि निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं चार का उत्तर दीजना है आप लोगों को। तो देखिए क्वेश्चन है कि सर टॉमस हे के मैना पर दया भाव के क्या कारण थे? तो देखिए सर टॉमस के मन में एक छोटी सी बालिका के प्रति दया का भाव उत्पन्न हुआ हो गया क्योंकि वह बहुत वह तो एक छोटी ईमानदार और प्यारी बालिका थी। ठीक है, सर टॉमस हे स्वभाव से कुछ दयालु थे क्योंकि वे स्वयं एक पुत्री के पिता थे। अब ख नंबर क्वेश्चन देखिए कि लेखिका महादेवी वर्मा के बचपन के समय लड़कियों के प्रति समाज की सोच कैसी थी? ठीक है, मेरे बचपन के दिन पाठ के आधार पर स्पष्ट कीजिए। तो देखिए लेखिका महादेवी के बचपन अर्थात बीसवीं शताब्दी के आसपास लड़कियों के प्रति समाज की सोच अच्छी नहीं थी। लोग लड़कियों को बोझ समझकर उनसे जल्द से जल्द छुटकारा पा लेना चाहते थे। वे लड़कियों के पैदा होते ही उन्हें मार देते थे। ठीक है, और यही हो जाएगा। अब आ जाइए नेक्स्ट कि एक लकुटी और कमरिया पर कवि सब कुछ न्यौछावर करने को क्यों तैयार है? तो लकुटी और कमरिया, देखिए तो कवि के लिए सबसे महत्वपूर्ण क्या है? कृष्ण है। वह उनके लिए आराध्य देव है, इसलिए कृष्ण की एक एक चीज़ उन उसके लिए महत्वपूर्ण और प्यारी है। कृष्ण गाय को चराते समय लकुटी और कमरिया अपने साथ रखते थे। यह कोई साधारण वस्तुएं ना होकर कृष्ण संबंधित वस्तुएं हैं। यही कारण है कि कृष्ण भी की लाठी और कंबल के लिए कवि अपना सर्वस्व न्यौछावर करने को तैयार हैं। भगवान के द्वारा धारण की गई वस्तुओं का मूल्य भक्तों के लिए परम सुखकारी होता है, क्योंकि वह समस्त सुखों को मात देने वाला होता है। ठीक है, अब अर्धरात्रि में कोयल की चीख से कवि को क्या अंदेशा है? मतलब कोयल जो है आधा रात में जो चीख रही होती है उससे क्या अंदेशा लग रहा है कवि को? तो देखिए अर्धरात्रि में कोयल के चीखने से कवि को अनेकों अंदेशे होते हैं, जैसे कोयल पागल तो नहीं हो गई है, या कोई संदेश लेकर आई है, या शायद वह किसी कष्ट में है, या वह किसी की कैद में है जो उससे पेट भर खाने को नहीं देता है, या भी हो सकता है कि वह क्रांतिकारियों के दुख से द्रवित होकर चीख रही हो। ठीक है, अब आ जाइए क्वेश्चन नेक्स्ट कि मेघ आए कविता में बादलों को किसके समान बताया गया है? तो मेघ आए कविता में बादलों को शहर के शहर से आने वाले दामाद के समान बताया गया है, क्योंकि बादल गांव में उसी तरह सज धज कर आ रहे हैं जैसे शहरी दामाद सज धज कर आता है। यह इन बादलों का इंतजार भी दामाद की ही तरह किया जाता है। ठीक है, आप लोग अगर ग्रामीण क्षेत्र में रहते होंगे तो देखे होंगे, खैर ग्रामीण के आप शहरी क्षेत्र में भी यही देखेंगे, बस शहरी क्षेत्र में कम दिखेगा। जो गांव में जो दामाद आते हैं काफ़ी सज धज के एकदम तैयार होकर के जाते हैं अपना ससुराल। नेक्स्ट देखिए कि बच्चों को किस समय और कहाँ जाते हुए देखकर कवि को पीड़ा हुई, बच्चे काम पर जा रहे हैं कविता के आलोक में लिखिए। तो कविता आपने पढ़ा ही होगा, बच्चे काम पर जा रहे हैं, तो उससे सब बताना है। तो देखिए तो बच्चों को कड़ी सर्दी में सवेरे सवेरे कोहरे में ढकी सड़क पर जाते हुए देख देखकर हुआ, मतलब ये कवि को जो पीड़ा हुआ वो देखे सुबह सुबह एकदम कुहासा है और सड़क पूरा एकदम कुहासा किए हुए है, उस समय बच्चा लोग जा रहा है। ये बच्चे कहाँ कारखाने और अन्य स्थानों पर बाल मजदूरी करने जा रहे थे। तो खेलने कूदने की उम्र में बच्चों को काम पर जाते देखकर कवि को पीड़ा होती है। अब देखिए किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर देना है। तो इसमें जो आपका क्वेश्चन है कि गोपाल प्रसाद ऐसा क्यों चाहते थे कि उनकी बहू ज़्यादा से ज़्यादा दसवीं पास हो। ठीक है, गोपाल प्रसाद का ऐसा क्या क्यों सोचना था कि बस लड़की जो होनी चाहिए, उनकी बहू जो बननी चाहिए वो सिर्फ दसवीं पास होनी चाहिए। देखिए गोपाल प्रसाद जो है स्वयं उच्च शिक्षित थे, वे वकालत वे वकालत के पेशे से जुड़े थे। उनका बेटा शंकर मेडिकल की पढ़ाई कर रहा था। इसके बाद भी वे चाहते थे कि उनकी बह बहू बहू ज़्यादा से ज़्यादा दसवीं ही पास हो। उनकी ऐसी चाहत के पीछे यह सोच रही होगी कि उच्च शिक्षा प्राप्त लड़कियां अधिक जागरूक होती हैं, इससे वे अपने अधिकारों के प्रति सजग होती है, उनमें सोचने समझने और निर्णय लेने की क्षमता बढ़ जाती है। ऐसी लड़कियां को बहू बनाने से उन पर अत्याचार नहीं किया जा सकता है, उन्हें डरवाया नहीं जा सकता है, अपने ऊपर हुए अत्याचार पर मुंह बंद नहीं रखती है। ठीक है, इसीलिए उनको डर के कारण वो नहीं चाहते थे कि ज़्यादा पढ़ी लिखी बहू लाएँ। अब देखिए नेक्स्ट है, अपनी बेटी का रिश्ता तय करने के लिए रामस्वरूप उमा से जिस प्रकार व्यवहार की अपेक्षा कर रहे हैं वह उचित क्यों नहीं है। ठीक है, क्यों उचित नहीं है? तो देखिए बेटी का रिश्ता तय करने के लिए रामस्वरूप अपनी बेटी उमा से सीधी साधी, कम पढ़ी लिखी और कम बोलने वाली लड़की की तरह व्यवहार करने की अपेक्षा कर रहे हैं। वो चाहते हैं कि उनकी बेटी ऐसी लगे कि वो कम पढ़ी लिखी है, बहुत सीधी साधी है। तो उनका ऐसा सोचना उचित नहीं है, क्योंकि लड़की कोई भेड़ बकरी या मेज कुर्सी नहीं है। ठीक है, वो कोई कठपुतली भी नहीं होती है जिससे हम अपने इशारों पर नचा सकें। ठीक है, अब आ जाइए ये क्वेश्चन, भूख तो अपने में एक साग होती है, ऐसा किसने कब और क्यों कहा। ठीक है, तो शायद माटी वाली आप लोग कहानी पढ़े होंगे, ये सबसे मतलब क्या बोले एक ऐसा कहानी था जिसको पढ़ते पढ़ते थोड़ा आँख से आंसू निकल जाता था। देखिए भूख तो अपने में एक साग होती है का आशय यह है कि यदि भूख लगी हो और सामने रोटियां हों तो व्यक्ति साग होने ना होने का कोई परवाह नहीं करता है, बल्कि खाना शुरू कर देता है। भूख उसे सूखी रोटियां खाने पर विवश कर देती है। उक्त वाक्यों वाक्य जो घर की मालकिन ने तब कहा जब माटी वाली उनकी दी हुई एक रोटी को चबा चबा कर चाय के साथ गले के नीचे उतार रही थी। माटी वाली से मालकिन ने तब कहा, अच्छा ये रिपीट हो गया क्या? हाँ ये थोड़ा सा रिपीट हो गया है, अब यहाँ तक छोड़ दीजिए। तो माटी वाली ने मालकिन से कहा कि चाय तो बहुत अच्छी साग बन जाती है ठकुराइन जी। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए बात को समझिएगा, हम लोग जब खाना खाते हैं तो हम लोग रोटी के साथ कोई चीज़ खाते हैं, और गाँव ग्रामीण क्षेत्र में क्या होता है कि ज़्यादातर साग रोटी साग भात ये खाया जाता है। तो यहाँ पे माटी वाली का जो कहना है साग यानी रोटी के साथ सब्जी उब्जी इस टाइप का चीज़ ही, तो वो साग का प, मतलब प्रयोग कर रही है। ठीक है, अब आप लोग बताइए, आप लोग कभी साग रोटी खाए हैं? हम तो बहुत खाते थे। पालक का साग, गिंधारी का साग रोटी के साथ काफ़ी अच्छा लगता है अगर उसको आलू के साथ मिक्स कर दिया जाता है तो। आप लोग कमेंट कीजिएगा कि आप लोग कौन-कौन लोग खाए हैं। अब आ जाइए खंड ग रचना। तो पहला में क्या दिखा हुआ है कि प्रधानाचार्य के पास पत्र, मासिक शुल्क कम कराने के लिए प्रार्थना पत्र, ठीक है। तो बस सिंपल से लिख लीजिएगा, बस उसी तरह सेवा में प्रधानाचार्य महोदय, स्कूल का नाम और एड्रेस, फिर एक लाइन छोड़ के विषय, फिर एक लाइन छोड़ करके महाशय, कॉमा देने के बाद स्टार्ट हो जाइए कि सभी ने निवेदन यह है कि मैं आपके विद्यालय में कक्षा दसवां का छात्र हूँ। मैं कक्षा में हमेशा प्रथम स्थान प्राप्त करता हूँ, पर मेरे पिताजी की आर्थिक हालत कमज़ोर है, इसलिए आपसे निवेदन है कि इस वर्ष में मेरा शुल्क कम करा दे ताकि मैं अपनी पढ़ाई जारी रख सकूँ। मैं दसम कक्ष में कक्षा में पूरे कक्षा में प्रथम आने के साथ ज़िले में भी प्रथम स्थान प्राप्त करने का प्रयास करूँगा, ठीक है। ऐसे लिखिएगा तब प्रिंसिपल जो आपको खुश हो जाएंगे, चलो लड़का बहुत मेहनती, इसका फीस माफ़ कर दिया जाए। उसके बाद एक लाइन छोड़ के नीचे लिख दीजिएगा आपका आज्ञाकारी छात्र, और जो नाम, क्लास, रोल नंबर वो सब और डेट भी, है ना, नाम, क्लास, रोल नंबर और डेट भी। उसके बाद देखिए अथवा में दिया गया था कि झारखंड का किसी ऐतिहासिक स्थल का वर्णन करते हुए मित्र को पत्र लिखना है, ठीक है। तो आप लोग इसका प्रैक्टिस कर लेंगे, लिख लेंगे। उसके बाद निबंध है आपका, ठीक है। पहला निबंध क्या है, हमारा राज्य झारखंड। संकेत बिंदु दिया गया है कि परिचय बताना, इतिहास बताना है, सीमा बताना है, निवास बताना है, संसाधन बताना है, उप उपसंहार लास्ट में लिखना है। हर निबंध में अंत में उपसंहार जरूर लिखिएगा। उसके बाद अथवा ये लिख सकते हैं आप कि आ, मेरे जीवन का लक्ष्य। आप लोग बचपन से, हमको लगता है बचपन से तो नहीं बोलेंगे, लेकिन सिक्स सेवन क्लास से ज़रूर मेरे जीवन का लक्ष्य पे निबंध लिखना स्टार्ट कर दिए होंगे। तो वही है आपका संकेत बिंदु दिया हुआ है, इस पे लिख सकते हैं। फिर है प्राकृतिक पर्व सरहुल, ठीक है, इसमें भी संकेत बिंदु दिया गया है, पर, पर्व का परिचय कैसे मनाया जाता है, क्यों मनाया जाता है, उपसंहार, ठीक है। ये है आपका निबंध का पूरा सेक्शन। और निबंध का सेक्शन मैं आज छोड़ दिया हूँ, ये आप लोगों के लिए प्रैक्टिस के लिए आप लोग प्रैक्टिस करेंगे। लेकिन अगर आप लोगों को दिक्कत होगा लिखने में तो आप मुझे कमेंट कर देंगे, मैं इसका भी वीडियो बना ही दूंगा, सारा एक कंप्लीट निबंध दे ही दूंगा। पहले वाले वीडियो में सब में निबंध किया हुआ है, सारा चीज़ किया हुआ है, बस इस वाले में मैं छोड़ दे रहा हूँ, थोड़ा टाइम का कमी होने के कारण मैं इसे देख नहीं पा रहा हूँ, मतलब टाइम नहीं मिल पा रहा है। चलिए अब आ जाते हैं एट नंबर में। परीक्षा के एक दिन पूर्व दो मित्र की बातचीत का को संवाद में लिखिए, और या फिर लिखना है सब्जी खरीदने आई महिला और सब्जी वाले के मध्य हुई बातचीत को संवाद में लिखना है, ठीक है। दोनों में से कोई एक करना है। तो चलिए अभी परीक्षा का टाइम आने वाला है तो हम लोग परीक्षा पे ही देख लेते हैं। देखिए तो एक दो मित्र हैं यहाँ पे, तो पहला मित्र कहता है सुप्रभात मित्र कैसे हो, तो दूसरा मित्र कहता है सुप्रभात मैं ठीक हूँ, तुम कैसे हो। फिर पहला मित्र कहेगा मैं भी अच्छा हूँ। दूसरा मित्र क्या तुम्हें परीक्षा की तिथि के विषय में पता चला, तो पहला मित्र फिर कहेगा, ये नीचे चला जाएगा आपका, ठीक है, पैराग्राफ चेंज हो जाएगा, ये नीचे आ जाएगा। पहला मित्र कहेगा हाँ मित्र, इसी कारण से मुझे चिंता हो रही है। तो दूसरा मित्र कहेगा चिंता मत, चिंता क्यों, क्या तुम्हारी तैयारी पूरी नहीं है? तो पहला मित्र तुम्हें तो पता ही है, पिछले कुछ दिनों से मैं बीमार था, इसलिए तैयारी में थोड़ी कमी रह गई है।
ठीक है, फिर दूसरा मित्र कहेगा, कोई बात नहीं मित्र, तुम्हारे पास अभी भी एक सप्ताह का समय है, चिंता मत करो। तो पहला मित्र कहता है, क्या तुम किसी विशेष पुस्तक की मदद ले रहे हो? तो दूसरा मित्र कहता है, नहीं, मैंने तो पाठ्य पुस्तक और नोट्स से ही तैयारी की है, इसके अलावा मैं पिछले परीक्षाओं के प्रश्न पत्रों से भी मदद ले रहा हूँ। फिर पहला मित्र, हाँ मास्टर जी ने भी ऐसा ही करने को कहा था, धन्यवाद मित्र, आपको परीक्षाओं की शुभकामनाएं। फिर दूसरा मित्र, शुभकामनाएं मित्र। ठीक है, तो इस तरह से आप लोगों को भी परीक्षा की शुभकामनाएं, बहुत बहुत शुभकामनाएं। तैयारी कीजिए बढ़िया से और बढ़िया से एग्ज़ाम लिख करके आइए। हमको तो लगता है कि आप लोगों को एक भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं चाहिए, इतना तो तैयारी हो ही गया होगा। अगर तीनों सेट सारा सब्जेक्ट का अगर आप लोग पढ़ चुके हैं तो पक्का उम्मीद है क्वेश्चन तो नहीं छोड़ के आइएगा, सारा लिख करके आइएगा। तो चलिए आपका सेट थ्री भी कंप्लीट हो गया। तो बस थोड़ा अपना फ्रेंड लोगों के पास इस वीडियो को भेज दीजिए, उन लोग भी थोड़ा देख लें, उन लोगों को भी हेल्प मिल जाएगा। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, पास वाला बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। तो चलिए फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।